महेंदर सिंग धोनी टीम इंडिया से लंबे समय से बाहर चल रहे हैं और उनकी भात्य टीम में वापसी अब IPL 2020 में उनके प्रदर्शन पर टिकी हुई है धोने भी इस बात को पक्षू भी समझते हैं और अगर वो टीम में वापसी करना चाहते हैं तो उन्हें पता है कि IPL इसके लिए एक बेश प्लेटफॉर्म होगा माही के खेल को देखने के लिए क्रिकेट फैंस बेताव हैं और जब वो प्रेक्टिस के लिए चिन्नई में मैदान पर उतरे तो उन्हें देखने के लिए दर्शक बेताव हो गया माही भी IPL के इस सीजन के लिए अब तयारियों में लग गये हैं और वो एक बार फिर से अपना हुनर दिखाने के लिए पूरी तरह से तयार हैं वैसे तो माही कप्तान के तोर पर IPL में खूब सफल रहे हैं और तीन बार अपनी टीम को खिताब भी दिला चुके हैं लेकिन एक खिलारी के तोर पर भी माही ने इस लीग में कई अहम पड़ाव चुए हैं उसमें से एक मुकाम है बिकेट के पीछे सबसे ज्यादा इस्टंपिंग की महेंदर सिंग धोरी बिकेट के पीछे कितने तेज हैं इसका जिक्र करना शायद जरूरी नहीं है और उनकी शांदार बिकेट कीपिंग स्किल की पूरी दुनिया दिवानी है अपने इस सांदार इसकिल की वज़े से ही वो आईपियर में सबसे ज्यादा इस्टंपिंग करने वाले बिकेट कीपर हैं बता दे कि माही ने अभी तक खेले गए आईपियर के 12 सीजन में हिस्सा लिया है और इस दोरान वो सबसे ज़्यादा स्टंपिंग करने वाले पिकेट कीपर रहे हैं उन्होंने पिछले 12 सीजन में 38 खिलाडियों को स्टंप आउट किया है वहीं इस मामले में दूसरे अस्था आईए स्टंप के तोर पर किये हैं तो दोस्तों अगर आप भी महंदि सिंग धोनी के फैन है तो इस वीडियो को लाएक जरूर करें और हमें कमेंट करके बताएं कि महंद्र सिंग धोनी की बिकेट किपिंग और इस टंपिंग आप को कैसी लगती है देली नियुज रूम के कर दो कर दो